तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग Urdu Grammar के पांच ऐसे टॉपिक के ऊपर डिस्कस करने वाले हैं जिससे पांच क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में हर साल पूछे जाते हैं। जी हाँ, पांच टॉपिक है और हर एक टॉपिक से एक क्वेश्चन आप लोगों के क्वेश्चन पेपर में हर साल देखने को मिलता ही मिलता है। मतलब कि आप लोगों के एग्ज़ाम में हर साल इस पांचों टॉपिक से एक एक क्वेश्चन पूछे जाते हैं प्रत्येक टॉपिक से, यानी कि टोटल पाँच क्वेश्चन। और आज के इस वीडियो में हम लोग इन्हीं पांचों टॉपिक के ऊपर डिस्कस करने वाले हैं, किस किस तरह से आप लोगों के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए हैं और किस किस तरह से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ये हर एक चीज़ मैं आप लोगों को बताऊंगी। और इस वीडियो को पूरा देख लेने के बाद आप लोगों के हाथ में पाँच नंबर यानी कि पाँच मार्क्स आ जाने वाला है। सोचिए, वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अंत तक बने रहिएगा और हर एक पॉइंट को ध्यान से सुनिएगा और समझिएगा, ताकि इस टॉपिक से आप लोगों के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे तो आप लोग छोड़ कर ना आए, बल्कि हंड्रेड परसेंट करेक्ट बना कर आए। So now without any delay let's go to start. Start करने से पहले मैं आप लोगों से कुछ कहना चाहती हूँ, क्योंकि आप लोगों का बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहा था हमारे कमेंट बॉक्स में कि उर्दू में एप्लीकेशन यानी कि दरख्वास्त लिखना, ख़त लिखना वगैरह बता दीजिए। और ट्वेल्थ क्लास वाले जितने भी स्टूडेंट थे वो अलग ही कमेंट कर रहे हैं कि ट्वेल्थ क्लास के उर्दू के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का लाइव स्टार्ट कीजिए। टेंथ क्लास वाले जितने भी स्टूडेंट हैं वो लोग अलग ही कमेंट कर रहे हैं कि टेंथ क्लास का उर्दू का जो चैप्टर नंबर नाइन तक पढ़ा कर स्टॉप की हैं उसके आगे का स्टार्ट कीजिए फटाफट। तो इन सभी सवालों का जवाब मैं दे देना चाहती हूँ और इसीलिए एक मिनट लगेगा, आप लोग एक मिनट हमारी बात को एकदम ध्यान से सुनिए। सबसे पहले बात कर लेते हैं ग्रामर की। Urdu Grammar में आप लोगों को लगभग टॉपिक को पढ़ा चुकी हूँ। अगर आप लोग नहीं देखे हैं वीडियो तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं Urdu Grammar के playlist का लिंक डाल दी हूँ। अगर आप लोग लिंक पर क्लिक करेंगे तो हर एक वीडियो आप लोगों को Urdu Grammar का मिल जाएगा वन बाई वन करके, आप लोग देख लीजिएगा। Urdu Grammar के लगभग टॉपिक को पढ़ा चुकी हूँ, कुछ तीन चार टॉपिक बचे हुए हैं, जैसे कि ख़त लिखना भी बताना बाकी है, दरख्वास्त यानी कि एप्लीकेशन लिखना बताना बाकी है, मुज़क्कर मुअन्नस। तो ये जितने भी टॉपिक है ये भी मैं आप लोगों को बताऊंगी। और आप लोगों का बहुत ज़्यादा कमेंट भी आ रहा है कि दरख्वास्त और ख़त लिखना बता दीजिए, तो मैं आप लोगों को ये बताना चाहती हूँ कि ऑलरेडी पिछले सेशन में मैं आप लोगों को दरख्वास्त और ख़त लिखना बताई हूँ, ठीक है। तो अगर आप लोग चाहें तो पिछले सेशन का वीडियो देख सकते हैं और ख़त और दरख्वास्त लिखना सीख सकते हैं। नहीं तो अगर आप लोग कुछ दिन वेट करते हैं, थोड़ा सा इंतज़ार कर लेते हैं, तो कुछ ही दिनों में मैं आप लोगों को दो हज़ार चौबीस का न्यू और लेटेस्ट तरीका बताऊंगी दरख्वास्त और ख़त लिखने का। तो मैं तो कहूँगी कि आप लोग थोड़ा सा वेट कर लें। अब आप लोग यूँ सोचेंगे कि नहीं, हमें समय से पहले ही सब कुछ मिल जाए। अगर आप लोग सोचेंगे कि हमारा जो एग्ज़ाम का डेट है, तारीख, उससे पहले ही एग्ज़ाम हो जाए या उससे बहुत देर के बाद एग्ज़ाम हो, तो ऐसा हो नहीं, ऐसा तो पॉसिबल नहीं है। हर चीज़ का समय होता है, हर चीज़ अपने समय पर होती है। तो उसी तरह मैं भी कहना चाहती हूँ कि ये मैं मानती हूँ कि हाँ, वीडियो अपलोड होने में थोड़ी सी लेट हो जाती है, लेकिन वीडियो में जो भी मैं आप लोगों को बताती हूँ ना, जो भी कंटेंट होता है ना, वो एकदम ज़बरदस्त होता है। एंट्री भले ही हमारी थोड़ी सी लेट होती है, लेकिन सबसे ग्रेट होती है, ये आप लोगों को पता होगा।
ठीक है ना। तो यही मैं आप लोगों को कहना चाहती हूँ कि थोड़ा सा आप लोग वेट कर लें, बहुत जल्द मैं 2024 का नया और लेटेस्ट तरीका बताऊंगी दरख्वास्त और ख़त लिखने का। अगर उस ट्रिक के साथ दरख्वास्त लिखते हैं या फिर ख़त लिखते हैं तो एग्जामिनर आप लोग को फुल मार्क्स देगा, ठीक है ना। थोड़ा सा आप लोग वेट कर लें और जितना भी Urdu Grammar का टॉपिक बचा हुआ है, तीन चार टॉपिक, वो बहुत जल्द कंप्लीट होगा, ठीक है ना। मुज़क्कर मुअन्नस का एकदम ज़बरदस्त ट्रिक बताऊंगी, मतलब उस तरह का ट्रिक तो आप लोगों को यूट्यूब पर कहीं नहीं मिलेगा, कोई नहीं बताया होगा। आप लोग देख लीजिएगा, जिस तरह का ट्रिक मैं बताऊंगी किसी भी लफ्ज़ को देखते ही आप लोग पहचान सकेंगे कि वो लफ्ज़ मुज़क्कर है कि मुअन्नस है, ठीक है ना। तो बहुत जल्द Urdu Grammar भी कंप्लीट होगा। अब बात कर लेते हैं टेंथ क्लास की उर्दू की। तो टेंथ क्लास के उर्दू में मैं नाइन चैप्टर तक पढ़ा कर स्टॉप की थी। ट्वेल्थ क्लास का उर्दू इसलिए मैं बहुत जल्द कंप्लीट करा दी ना क्योंकि ट्वेल्थ क्लास के उर्दू में ज़्यादा चैप्टर है और जब मैं पढ़ाना स्टार्ट की थी तो ट्वेल्थ क्लास वाले जितने भी स्टूडेंट हैं बहुत ज़्यादा सपोर्ट किए थे, प्यार दिए थे, बहुत ज़्यादा वो लोग लाइक शेयर किए थे, तो एक तरह से मोटिवेशन मिलते गए और मैं पढ़ाते गई और पता नहीं पता भी नहीं चला और उसके बाद से सिलेबस भी कंप्लीट हो गया। तो ट्वेल्थ क्लास के उर्दू का सिलेबस मैं कंप्लीट करा चुकी हूँ, सोचिए समय से पहले। टेंथ क्लास का भी बचा हुआ है, नाइन चैप्टर तक मतलब अभी रोक कर रखी थी, तो अब टेंथ चैप्टर से मैं यानी कि नाइन चैप्टर के बाद से जो अगला चैप्टर है उसे पढ़ाना स्टार्ट करूंगी और अब वीडियो अपलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। बस आप लोगों का सपोर्ट चाहिए। जितने भी टेंथ क्लास वाले स्टूडेंट हैं, मैं आप सभी लोगों से कहना चाहती हूँ कि नाइन चैप्टर तक मैं पढ़ाकर जो स्टॉप की थी उसके अगले चैप्टर से बहुत जल्द वीडियो अपलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। अगले चैप्टर से मैं पढ़ाना स्टार्ट करूँगी। बस आप लोगों को लाइक शेयर कर देना है, जितना ज़्यादा हो सके सपोर्ट करना है, प्यार देना है, ताकि हमें मोटिवेशन मिलते रहे निरंतर क्लास कराते रहने की, ठीक है ना। तो जितना ज़्यादा हो सके लाइक शेयर कीजिएगा, ठीक है ना। बात करते हैं क्लास ट्वेल्थ के उर्दू के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की, तो उसका भी बहुत जल्द लाइव होगा, डेट आप लोगों को बता दिया जाएगा, टाइमिंग आप लोगों से खुद पोल करवाया जाएगा, यानी कि वोटिंग करवाई जाएगी। इसी चैनल के कम्युनिटी टैब में आप लोग देखते रहिएगा, कम्युनिटी में पोस्ट किया जाएगा और आप लोग खुद वोट कीजिएगा कौन सा टाइमिंग बेस्ट है। जिस समय पर आप लोग का ज़्यादा वोट आएगा ना उस टाइम को फिक्स कर दिया जाएगा और हमेशा उसी समय पर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का लाइव होगा, ठीक है ना। तो इस तरह से लाइव चलेगा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का। और मैं आप लोगों को बता दूं कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का लाइव में जुड़ना आप लोगों के लिए बेहद ज़रूरी है। अगर आप लोग चैप्टर नहीं भी पढ़े हैं ना तो ट्वेल्थ क्लास के उर्दू के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का जब मैं लाइव कराऊंगी तो उसमें ज़रूर जुड़िएगा, क्योंकि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन डायरेक्ट गलत होता है। तो मैं आप लोगों से पहले ही बोल दे रही हूँ, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का जो लाइव कराऊंगी उसमें जुड़ना बेहद ज़रूरी है। हर एक चैप्टर का चैप्टर वाइज होगा, ये आप लोगों को तो पता ही होगा। और एक चैप्टर से जितना भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बन सकता है ना वो सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराऊंगी, मतलब निचोड़ निकाल कर हर एक चैप्टर का कराया जाएगा। तो इसीलिए मैं आप लोगों को बोल रही हूँ कि भले ही एक वक्त का खाना आप लोग भूल जाइएगा, लेकिन जब मैं ट्वेल्थ क्लास के उर्दू का ऑब्जेक्टिव लाइव कराऊंगी ना तो लाइव अटेंड करना नहीं भूलना है, किसी भी परिस्थिति में लाइव अटेंड कीजिएगा, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को। बस आप लोग टेंशन फ्री रहे, आप लोगों का टोटल सिलेबस कंप्लीट होगा। तो पांचों के पांचों टॉपिक को मैं यहाँ पर बोर्ड पर लिख दी हूँ। सबसे पहला टॉपिक है गलत सही अल्फाज। जी हाँ, यहाँ से आप लोगों के एग्जाम में इस टॉपिक से एक क्वेश्चन पक्का है कि पूछता है, हर साल पूछा जाता है एक क्वेश्चन इस टॉपिक से। गलत सही अल्फाज की पहचान करने के लिए बोलता है। दो तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, पहला तो इस तरह से पूछेगा कि सही अल्फाज की निशानदेही कीजिए, नीचे चार ऑप्शन रहेगा जिसमें से तीन ऑप्शन में गलत अल्फाज दे देगा और एक सही अल्फाज होगा, ठीक है। और उसी तरह क्वेश्चन बस इसी को घुमा देता है। क्वेश्चन अब इस तरह से भी पूछ सकता है कि मंदरजा ज़ैल अल्फाज में से सही लफ्ज़ की पहचान करे, इस तरह से क्वेश्चन पूछ सकता है और ऑप्शन इसी तरह देगा, तीन गलत लफ्ज़ देगा और एक सही लफ्ज़ देगा। तो आप लोगों को सही लफ्ज़ की पहचान करना होता है, सही लफ्ज़ की निशानदेही करनी होती है, ठीक है ना, कि सही लफ्ज़ कौन है। तो देखिए यहाँ पर चार ऑप्शन है, बताइए इसमें से, इन चारों ऑप्शन में से कौन सही लफ्ज़ है। ये है हिमाकत इस तरह से लिखा गया है, ये हिमाकत इस तरह से लिखा गया है, हिमाकत इस तरह से लिखा गया है, ये हिमाकत इस तरह से लिखा गया है। बताइए इन चारों ऑप्शन में से सही लफ्ज़ कौन है। बस इसी तरह से आप लोगों के एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। जिस तरह से क्वेश्चन आप लोगों के एग्ज़ाम में पूछा गया है ना, उसी तरह मैं यहाँ पर लिखी हूँ बोर्ड पर। समझिए कि ये पूछा हुआ क्वेश्चन है आप लोगों के एग्ज़ाम में। तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। देखिए गलत सही अल्फाज से एक क्वेश्चन मैं यहाँ पर लिख दी हूँ, ठीक है ना। तो इसका सही आंसर मैं आप लोगों को बता दे रही हूँ। हिमाकत ना तो ऐसे लिखा जाता है, ना तो ऐसे लिखा जाता है और ना तो ऐसे लिखा जाता है, यानी कि option number C will be the correct correct answer, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो गया सही जवाब। हिमाकत सही तरीके से इस तरह से लिखा जाता है, यानी कि सही लफ्ज़ क्या है, ये है ऑप्शन नंबर सी हिमाकत। ध्यान से देख लीजिए, हिमाकत ना तो इस तरह से लिखा जाता है, ना तो इस तरह से लिखा जाता है और ना ही इस तरह से लिखा जाता है, बल्कि हिमाकत इस तरह से लिखा जाता है। इसीलिए option number C will be the correct answer, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, दूसरा टॉपिक है alfaz mani का, यानी कि लफ्ज़ और मानी से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। कोई भी एक लफ्ज़ उठा लेगा और क्वेश्चन पूछेगा कि इस लफ्ज़ का मानी क्या है। जैसे कि यहाँ पर लिख दी हूँ कि एक लफ्ज़ देखिए उठा लिया गया है अकरब, अकरब के मानी क्या है, ठीक है। ऑप्शन ए में है खूबसूरत, बी में है बिच्छू, सी में है समझ और डी में है बेचना। बताइए इन चारों ऑप्शन में से कौन सा सही ऑप्शन है, सही आंसर है। बताइए अकरब के मानी क्या है। alfaz mani से एक क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में हर साल पूछे जाते हैं, ये अपने माइंड में बिठा लीजिएगा। तो देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा अकरब के मानी होते हैं बिच्छू के, ठीक है ना। देखिए मार्कर भी नहीं चल रहा है, एक मिनट रुक जाए। अकरब का मानी होता है बिच्छू के, ठीक है ना। अकरब का मतलब क्या होता है, बिच्छू, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो गया बिल्कुल सही जवाब, ठीक है। तीसरा टॉपिक क्या है, जुमला दुरुस्त कीजिए, ठीक है। जुमला दुरुस्त करने के लिए आता है, यानी कि क्वेश्चन इस तरह से पूछता है कि दर्ज ज़ैल में से कौन सा जुमला दुरुस्त है, यानी कि कौन सा जुमला सेंटेंस जो है ना वो सही है, ठीक है। सही सेंटेंस की पहचान करना होता है। और चार ऑप्शन देखिए मैं लिख दी हूँ यहाँ पर। पहला है क्यों यह रखी कुर्सी यहाँ पर, ये पढ़कर आप लोगों को पता चल रहा है ना कि ये जुमला दुरुस्त नहीं है, सही नहीं है, सही तरीके से ये जुमला नहीं लिखा गया है सेंटेंस, तो इसको काटिए, ये सही जुमला नहीं है।
अब देखिए ऑप्शन बी देखिए, रखी है क्यों पर कुर्सी यहाँ, ये भी अच्छा नहीं लग रहा है, ये भी गलत हो जाएगा, पहले ही से ही मैं कट लगा दी। ऑप्शन सी देखिए, यह कुर्सी यहाँ पर क्यों रखी है, हाँ ये ठीक लग रहा है कि यह कुर्सी यहाँ पर क्यों रखी है, मतलब कि ये सेंटेंस सही लग रहा है, ये जुमला दुरुस्त लग रहा है। लेकिन उससे पहले आप लोग डी को भी तो देख लीजिए, ये भी लिखा है यह कुर्सी यहाँ पर क्यों रखी है, दोनों में किस चीज़ का अंतर है? ये भी ऑप्शन नंबर सी में भी है, यह कुर्सी यहाँ पर क्यों रखी है और यह कुर्सी यहाँ पर क्यों रखी है, दोनों ऑप्शन में एक ही बात लिखा गया है, अंतर क्या है? अंतर छोटा सा का है। लास्ट वाला देखिए, ये वाला है और ये वाला है, बस यही का अंतर है। अब बताइए कौन सा सही है, ये वाला है सही है कि ये वाला सही है, है बताइए। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, सी भी गलत हो जाएगा। यह कुर्सी यहाँ पर क्यों रखी है नहीं होगा, है होगा, यह कुर्सी यहाँ पर क्यों रखी है, ठीक है ना, ये वाला है रहेगा। तो ऑप्शन नंबर डी हो गया बिल्कुल सही जवाब। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। चौथा है टॉपिक मुहावरा। जी हाँ, मुहावरा से भी एक ना एक क्वेश्चन आप लोग के एग्जाम में हर साल पूछा जाता है, इसमें तो कोई शक नहीं है। तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन मैं लिख दी हूँ मुहावरा से रिलेटेड। एक मुहावरा दे दिया गया है, रंग में भंग डालना मुहावरे का मतलब है। तो रंग में भंग डालना मुहावरे का मतलब क्या होता है बताना है। देखिए चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए में है रंग में पानी मिला देना, बी में है खुशी में बेलुत्फ़ी पैदा करना, सी में है बहुत नाउम्मीद होना और डी में है काम में रुकावट डालना। आप लोगों को बताना है कि रंग में भंग डालना जो मुहावरा है इसका मतलब क्या होता है। तो आप लोग खुद सोचिए ना, रंग में भंग डालना यानी कि जब खुशी का माहौल हो तो उसको खुशी के माहौल को बिगाड़ने की कोशिश करना यानी कि बेलुत्फ़ी पैदा करना, तो खुशी में बेलुत्फ़ी पैदा करना यानी कि option number B will be the correct answer. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। पांचवा टॉपिक का नाम है कई अल्फाज के लिए एक अल्फाज। जी हाँ, कई अल्फाज के बदले कोई एक अल्फाज मुकर्रर कर दिया जाता है। जैसे कि देखिए यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है, पांचवें टॉपिक से ही आप लोगों के एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, जो इंतज़ार करने वाला हो उसे डैश कहते हैं, क्या कहते हैं? जो इंतज़ार करने वाला हो उसको क्या कहते हैं? ये कई अल्फाज है और इसका कोई एक अल्फाज होता है। जो इंतज़ार करने वाला हो उसको क्या कहते हैं, एक लफ्ज़ में क्या कहते हैं बताइए। ऑप्शन ए में है मुंतज़िम, बी में है मुंतज़िर, सी में है नज़ीर और डी में है मुसाफिर। बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। तो इसका सही आंसर मैं बता देती हूँ, इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी। जी हाँ, मुंतज़िर। जो इंतज़ार करने वाला हो ना उसको कहते हैं मुंतज़िर। आप लोग सुने होंगे वो तुम्हारे मुंतज़िर में है, यानी कि वो तुम्हारे इंतज़ार में है। जिसका कोई जवाब ना हो उसको एक लफ्ज़ में कहते हैं क्या, लाजवाब। तो कई अल्फाज के लिए एक लफ्ज़ मुकर्रर कर दिया जाता है। लाजवाब मतलब जिसका कोई जवाब ना हो, जिस पर यकीन ना हो, तो नाकाबिले यकीन। ठीक है, जिसे भुलाया ना जा सके उसे कहते हैं क्या, एक लफ्ज़ में कहते हैं नाकाबिल फ़रामोश। तो यहाँ से आप लोगों के एग्जाम में एक क्वेश्चन ज़रूर आता है। तो आई होप आप लोगों को ये पांचों टॉपिक समझ में आ गया होगा। गलत सही अल्फाज से एक क्वेश्चन, alfaz mani से एक क्वेश्चन, जुमला दुरुस्त से एक क्वेश्चन, मुहावरा से एक क्वेश्चन, कई अल्फाज के लिए एक लफ्ज़ से एक क्वेश्चन, ठीक है ना। तो पांच टॉपिक है, पांच क्वेश्चन इन पांचों टॉपिक से पूछे जाते हैं। तो आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा ये पांचों टॉपिक। अब क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में आए तो छोड़कर नहीं आना है, हंड्रेड परसेंट करेक्ट बना कर आना है। चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। तो फाइनली यहाँ पर हो जाता है वीडियो का द एंड। आई होप आप लोगों को हर एक चीज़ समझ में आया होगा। जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई समझ में आया है तो कमेंट में लिख कर बताएं कि हाँ हमें समझ में आ गया है। और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो फटाफट लाइक कर दे और जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दे। आप लोग के छोटे बड़े भाई बहन जितने भी आप लोग के दोस्त रिश्तेदार हैं चाहो तो आप शेयर कर दे ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबा लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।